अरे पढ़ने वालों, अरे पढ़ने वालों, कैसे हो दोस्तों? बहुत दिनों बाद एक ख़ास बात आपसे करना चाह रहा हूँ, और वो बात ये है, बच गया फ़ोन गिर पड़ा था, कि कंपार्टमेंट के फॉर्म आ गए हैं, आज से रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है और तैयारी तो आप कर ही रहे होंगे सारे बच्चे। आ, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लापरवाही नहीं कर रहे होंगे तैयारी करने में। इसके अलावा कुछ बातें बताऊंगा मैं, जो रेगुलर बच्चे हैं जो स्कूल में जा रहे थे अब तक, उनको स्कूल की जिम्मेदारी है, सीबीएसई ने कहा, मैं नहीं कह रहा हूँ, ये स्कूल की जिम्मेदारी है कि उन बच्चों को कांटेक्ट करेगी सीबी स्कूल। सीबीएसई ने कहा कि ये स्कूल की जिम्मेदारी है कि उन बच्चों को कांटेक्ट करेगा स्कूल जिनका आ, मतलब कंपार्टमेंट आया है, उनको स्कूल फ़ोन करेगा या कांटेक्ट करेगा क्लास टीचर या जो भी, और उनके फॉर्म भरवाएगा और उनकी हेल्प करेगा। तो रेगुलर बच्चों को तो कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि आप कोई भी बच्चा हो, चाहे रेगुलर या प्राइवेट, आप सीबीएसई की वेबसाइट पर जाकर C B S E dot G O V dot in पर वहाँ पर अपना फॉर्म भर सकते हैं इकतीस मई से, यानी कि आज से, अभी तो बारह नहीं बजे। एक बात। दूसरी बात यह है कि कंपार्टमेंट आने से जो झटका लगता है वो उसी को पता होता है जिसका कंपार्टमेंट आया है। जो पास हो गया वो तो एडमिशन की तैयारी कर रहा होगा, अपनी सी यू टी दिया होगा, जेई दिया होगा, नीट दिया होगा, लेकिन जिसका कंपार्टमेंट आ गया उसकी लाइफ रुक सी जाती है दोस्तों। उसको लगता है भाई कुछ नहीं बचा अब लाइफ में। It's like heart break, जैसे कोई हार्ट ब्रेक हो जाता है ना, उसी तरह से होता है। और वो बच्चा किसी को कुछ कह भी नहीं पाता, क्योंकि वो ऐसी उसमें जी रहा होता है जिसका किसी को अंदाज़ा नहीं होता। उसके अलावा पेरेंट्स कहते हैं पढ़ ले बेटा ठीक है, पेरेंट्स को गुस्सा होता है, लेकिन पेरेंट्स कुछ कहते नहीं है उसको। पेरेंट्स उसको ये कहते हैं भाई पढ़ ले चल कोई बात नहीं, हो जाता है ऐसा भी, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात, अभी इतना टाइम है आपके पास कि आप आराम से कंपार्टमेंट इंप्रूवमेंट जो भी आपका पेपर है उसको आराम से निकाल सकते हो। जैसे कि मैंने पहले भी बताया है, कंपार्टमेंट का पेपर बारहवीं के बच्चे केवल एक एक ही पेपर में दे सकते हैं, एक सब्जेक्ट में, चाहे इंप्रूवमेंट हो या कंपार्टमेंट हो। दूसरा, कंपार्टमेंट और इंप्रूवमेंट एक ही बात है, एक ही पेपर होता है, एक ही दिन होता है, सेम क्वेश्चन पेपर आता है, कुछ भी अलग नहीं है। बस आप ये कह सकते हो इंप्रूवमेंट वो देता है जिसके नंबर कम आते हैं वो पास होता है, और कंपार्टमेंट वो देता है जिसके पासिंग मार्क्स नहीं होते, थर्टी थ्री परसेंट नंबर नहीं आने पर कंपार्टमेंट मानी जाती है, थ्योरी में फेल होता है बच्चा। कंपार्टमेंट उसको एक चांस मिलता है दोबारा करने का कि हाँ वो कर लेगा, तो दोबारा उसको एक चांस दिया जाता है बस, और कुछ नहीं है कंपार्टमेंट, यही कंपार्टमेंट है। तो इसमें कोई निराश होने की बात नहीं है, इसमें कोई ये सोचने की बात नहीं है कि मैं कुछ बेकार हूँ, मैं गिरा हुआ इंसान हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता। भाई तुम्हारे साथ के बच्चे थे वो पास हो गए, आप रह गए, तो कोई भी इसमें डरने की बात नहीं है। अभी भी वक्त है, पूरी जान लगा दो, हर चीज़ से अपना ध्यान हटा दो, कहीं घूमना फिरना आना जाना सब बंद कर दो और सोच लो कि अब मुझे बस और कुछ नहीं करना, अब मुझे सिर्फ तैयारी करनी है और कुछ नहीं करना है। ठीक है, मैं जोश में आके मैंने माइक निकाल लिया बाहर, क्योंकि यार तुम लोग डिप्रेशन में हो भाई, मुझे पता है। बेड़ा पार बैच में सबसे ज़्यादा जो एडमिशन हुए हैं वो केमिस्ट्री में हुए हैं, और केमिस्ट्री का पेपर सबसे ईजी आया था। मेरे लिए बड़े आश्चर्य की बात है, आप मेरे लिए छोटी बात मत सोचो इसको। सबसे ज़्यादा एडमिशन केमिस्ट्री में, कमाल की बात है।
होता है भाई, समझता हूँ मैं इस बात को, क्योंकि जो पेपर हार्ड आता है उसकी कॉपी लीनियंट चेक हो जाती है, टीचर को भी लगता है चलो यार पास कर दो बच्चे को, और जो पेपर हार्ड आता है उसकी तो भैया फिर हो जाता है, लेकिन जो ईजी पेपर है उसकी कॉपी थोड़ी सी स्टैंडर्ड चेक हो जाती है। या फिर अगर आपने बिल्कुल पढ़ाई नहीं करी तो भी हो सकता है, या केमिस्ट्री बच्चों को मुश्किल लगती होगी। हालांकि अगर मैं कहूँ बोर्ड के पेपर में सबसे ईजी पेपर इस बार केमिस्ट्री का आया था, लेकिन डरने की कोई बात नहीं है। एक अफवाह और फैल रही है कि दोबारा रिजल्ट आएगा, बिल्कुल गलत है, कोई रिजल्ट दोबारा नहीं आ रहा है। एक फर्जी वेबसाइट ने, बिहार की एक वेबसाइट है, मैंने उसकी कंप्लेन भी करी है सीबीएसई को, उसने एक आर्टिकल छाप दिया, उसी से बहुत सारी वीडियो बन गई फिर। और ये ये वेबसाइट भी आजकल बनाने की बड़ी बात नहीं है, फर्जी वेबसाइट बना लो, उस पर फर्जी मार्कशीट डाल दो, फर्जी नोटिस डाल दो, फर्जी सूचना डाल दो, और फिर वीडियो बनाते रहो, बच्चों को उल्लू बनाते रहो, पैसे कमाते रहो। यही चल रहा है भाई। एक बच्चा कह रहा है मुझे पैसे मांगे गए मुझसे मार्क्स बढ़वाने के, उसको समझाया भाई पैसे मत दो, उसके पैसे बचवाए। पचास हज़ार रुपये देने वाला था किसी को झारखंड में या पता नहीं बिहार में, वहाँ पर बच गया वो। तो ये सब चीज़ें हैं जो मैं कहना चाह रहा था आपसे, इनसे बचो। कोई आपके मार्क्स नहीं बढ़वा सकता है, कोई आपके मार्क्स घटवा नहीं सकता है, आपकी पढ़ाई आपके मार्क्स बढ़वा सकती है, आपकी पढ़ाई आपके मार्क्स घटवा सकती है। सीबीएसई कोई स्टेट बोर्ड नहीं है, कुछ भी कर रहे हो आप, ऐसे मजाक चल रही है कोई, ठीक है, ये आपको ध्यान रखनी है। तो बेड़ा पार बैच में अभी भी आप एडमिशन ले सकते हो, कल से हम शुरू कर रहे हैं बेड़ा पार बैच, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, ठीक है। फिजिक्स और मैथ्स मैं पढ़ाऊंगा, केमिस्ट्री की एक अलग टीचर हैं। टेंथ में मैथ साइंस इक्कीस सौ रुपये पर सब्जेक्ट है, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ लो आप। अगर टेंथ में मैथ साइंस दोनों पढ़ते हो तो थ्री थाउजेंड में दोनों। जूम पर या गूगल मीट पर क्लास चलेंगी, लाइव क्लास होंगी, हर हफ्ते टेस्ट होगा, टाइमिंग सुबह की और शाम की दोनों अवेलेबल हैं, आप ले सकते हो एडमिशन आज भी। वैसे ज़्यादा सीट तो नहीं बची, बट आपकी फ्यूचर का मामला है, तो आप ये मत सोचो कि एक महीना है, कर सकते हो। इक्कीस सौ रुपये लाइव क्लास के लिए कुछ नहीं होते। कैमरा ऑन रखना, कॉपी किताब लेके बैठना, सीरियसली पढ़ना। इस बैच में वही आना जो सीरियस हो, फालतू में टाइम वेस्ट करने मत आना, ठीक है। तो एक तो अपना फॉर्म भर दो, कभी मान लो कि आपने फॉर्म तो भरा नहीं और एडमिशन ले लिया बेड़ा पार बैच में, तो अपना फॉर्म जरूर भर देना। रेगुलर बच्चों को तो स्कूल भरवा देता है, प्राइवेट बच्चों की दिक्कत होती है, तो प्राइवेट बच्चे सीबीएसई वेबसाइट पर जाकर फॉर्म भर दीजिए। मार्कशीट आपकी आने वाली है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलो मेरी क्लास का टाइम हो गया, अभी मुझे मैथ्स पढ़ाना है, ठीक है। अपना ध्यान रखिएगा और पूरी जान लगा दो भाई, कोई डरने की बात नहीं।